हेलो गाइज, कैसे हो आप सभी। मैं आप सभी का वेलकम करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल Bio मंत्र में। गाइज आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट की, जहां से आपके एग्जाम में एक दो क्वेश्चन जो है इस तरीके से देखने को मिल सकते हैं आपको, और बिल्कुल ध्यान से देखिएगा ताकि आपका यहाँ से क्वेश्चन गलत ना हो। ठीक है, किसी कहने वाले ने कहा है कि ज़िंदगी तो कठिनाइयों से भरा रास्ता है, बस मंजिलों पर निगाह रखना, सफलता ज़रूर मिलेगी, तुम इरादे नेक और हौसला बेहिसाब रखना, तुम इरादे नेक और हौसला बेहिसाब रखना। गाइज आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फटाफट से मिल जाए। चलिए फर्स्ट फैक्ट हमारा है कि चिंकारा व ऊँट क्या है। तो देखिए यहाँ से देखते हैं हम, राजस्थान के राज्य पशु हैं चिंकारा, ठीक है, जो कि आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर देखिए आपका डाउट रहता है कि वन्य जीव श्रेणी में तो आपको ध्यान रखना है चिंकारा है राज्य पशु, ठीक है, राजस्थान का। वह ऊंट अगर हम देखें तो पशुधन की श्रेणी में अगर राजकीय पशु की बात आए तो आपको आंसर टिक करना है ऊंट, ठीक है। क्या आंसर टिक करना है आपको? ऊंट करना है, ठीक है। जबकि वन्य जीव श्रेणी में आपको क्या ध्यान रखना है? चिंकारा ध्यान रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड पॉइंट की, त्रिमुखी बावड़ी। त्रिमुखी बावड़ी कहाँ पर है? देखिए त्रिमुखी बावड़ी का जो निर्माण है वो डूंगरपुर जिले में मेवाड़ के महाराणा राज सिंह की रानी रामरदे, ठीक है, रामरसदे ने करवाया था। तो ध्यान रखना है आपको त्रिमुखी बावड़ी कहाँ पर है? डूंगरपुर में है, जो कि महाराणा राज सिंह की रानी रामरसदे ने इसका निर्माण करवाया था। थर्ड नंबर पर चलते हैं अपन। थर्ड नंबर है जसनाथी संप्रदाय, इसकी क्या विशेषताएं रही है? तो देखिए जसनाथी संप्रदाय की बात करें तो इसमें जो है जसनाथी संप्रदाय में छत्तीस नियम है और इनके जो उपदेश हैं वो सिंबुदड़ा और कोंडा ग्रंथ में संग्रहित है। ध्यान रखना है जो छत्तीस नियम है ये कहाँ पर संग्रहित है? तो सिंबुदड़ा और कोंडा ग्रंथ में ये संग्रहित है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करते हैं हम। नेक्स्ट फैक्ट क्या है कि संत मावजी, संत मावजी के बारे में आपको ध्यान रखना है कि इनका जन्म सत्रह सौ चौदह ईस्वी में डूंगरपुर के आसपुर तहसील के साबला गांव में हुआ है, ठीक है। और ये, ये एक ब्राह्मण परिवार से जो है बिलोंग करते हैं, यहाँ पर ब्राह्मण परिवार से, और आसपुर तहसील से डूंगरपुर में सत्रह सौ चौदह में इनका जन्म हुआ है। ध्यान रखिएगा। आगे बात करते हैं नेक्स्ट फैक्ट क्या आता है हमारे पास में, बगरू प्रिंट, ठीक है। बगरू प्रिंट से विशेषतः आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलता है, तो ध्यान रखिएगा ये जो प्रिंट है ये जयपुर जिले के बगरू हस्तशिल्प, हस्तशिल्प मतलब हाथों से बनाई हुई और दस्तकारी कला है, ठीक है। तो ध्यान रखना है हाथों से बनाई हुई जो काफ़ी सारे कपड़े वगैरह होते हैं, पशु पक्षियों काले रंग और काले और लाल रंग का इसमें चित्रांकन किया जाता है। तो यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, तो बिल्कुल आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं हमारा आज का फैक्ट इंपॉर्टेंट, मरुकांतार। मरुकांतार क्या है, ठीक है। तो इस शब्द का जो प्रयोग है वो वाल्मीकि कृत रामायण में, ठीक है, राजस्थान के लिए किया गया था। किसके लिए? मरुकांतार का प्रयोग किसके लिए किया गया था? तो वाल्मीकि कृत ने जो वाल्मीकि हैं हमारे रामायण के दाता, उन्होंने जो है राजस्थान के लिए इस मरुकांतार का शब्द का जो है प्रयोग किया था। नेक्स्ट बात करते हैं मान सिंह द्वितीय की। मान सिंह द्वितीय राज जयपुर की राजगद्दी पर बैठे हैं सन उन्नीस सौ बाईस में, ठीक है, कब? 1922 में। ये एकीकृत राजस्थान के एकमात्र और प्रथम राज प्रमुख थे, ठीक है। एकीकृत राजस्थान की जब हम बात करते हैं, जब अलग हो जाता है राजस्थान तो उसकी बात है ये जब जयपुर की राजगद्दी पर कौन बैठे थे? मान सिंह द्वितीय 1922 में। नेक्स्ट नेक्स्ट बात करते हैं चारबेल। टोंक क्षेत्र में खेली जाने वाली एक लोक नाट्य शैली है। तो कहाँ की है चारबेत? ये आपके टोंक में खेली जाने वाली एक लोक नाट्य शैली है। इस लोक नाट्य शैली को टोंक के नवाब फैजुल्ला खां के समय अब्दुल करीम खां और खलीफा विहंग खां के ने प्रारंभ किया था। तो ध्यान रखना है कौन थे यहाँ पर टोंक के जो नवाब हैं फैजुल्ला खां के समय अब्दुल करीम खां ने और खलीफा विहंग खां ने जो है इस शैली को प्रारंभ किया है आपके चार बेत शैली को, ठीक है, टोंक जिले से। नेक्स्ट बात करते हैं मामादेव। मामादेव आपके जो है यहाँ से देखिए बरसात का देवता इनको कहा जाता है। जब पानी नहीं आता है तो मूर्ति मिट्टी या पत्थर की नहीं होती है इनकी, ठीक है, पत्थर या मूर्ति मिट्टी की जो है ये मूर्ति नहीं होती है, बल्कि गांव के बाहर प्रति, प्रतिष्ठित लकड़ी का एक विशिष्ट और कलात्मक तोरण होता है, ठीक है। जब पानी नहीं आता है तो इस तोरण को जो है सारे गाँव में घुमाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट बात करते हैं हम बेली कृष्ण कृष्ण रुक्मणी। अब ये क्या है? एक श्रेष्ठ डिंगल काव्य है, ध्यान रखना। बेली कृष्ण रुक्मणी जो है एक श्रेष्ठ डिंगल काव्य है और इसमें श्रृंगार रस का वर्णन किया गया है, ठीक है। और इसकी रचना किसने की? तो रचना का ध्यान रखना है, बेली कृष्ण कृष्ण रुक्मणी की रचना जो है पृथ्वीराज राठौड़ ने, जिसको पीथल नाम से जाना जाता है, इन्होंने जो है इसकी रचना की है। नेक्स्ट बात करते हैं रा गजरा, गोखरू, चूड़ियाँ, कड़ा, चूड़ा, हथफूल, बंगड़ी, कांकनी, पूचियो और नौगरी स्त्रियों के कलाई पर पहने जाने वाले क्या है? आभूषण हैं। तो ये सारे के सारे कलाई पर पहने जाने वाले आभूषण हैं। गजरा, गोखरू, चूड़ियाँ, कड़ा, चूड़ा, हथफूल, बंगड़ी, कांकड़ी, पूचियों और नौकरी स्त्रियों की जितनी भी हैं उन सभी के कलाइयों पर ये आभूषण पहना जाना वाला है। मेहंदीपुर बालाजी की बात करते हैं। मेहंदीपुर बालाजी यह मंदिर दौसा जिले के सिकंदरा मऊआ के बीच में स्थित है। कहाँ पर है? सिकंदरा मऊआ के बीच में स्थित है, ध्यान रखना। मेहंदीपुर बालाजी यह मंदिर दो पहाड़ियों की घाटी में स्थित होने के कारण इसे इसे क्या कहा जाता है? इसे घाट मेहंदीपुर भी कहा जाता है, ठीक है, इसे घाट मेहंदीपुर भी कहा जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं दौसा। ढूंढाड़ राज्य के कछुआ राजाओं की प्रथम राजधानी कौन सी थी? दौसा। ध्यान रखना, ढूंढाड़ राज्य के कछुआ राज राजाओं की प्रथम राजधानी अगर पूछी जाए तो कौन सी है? दौसा। नेक्स्ट विजय स्तंभ। विजय स्तंभ के बा, बारे में जो है काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। तो महाराणा कुंभा ने मालवा मतलब मांडू के सुल्तान महमूद खिलजी खिलजी पर विजय के उपलक्ष्य में नौ मंजिला विजय स्तंभ बनाया था और विजय स्तंभ को भारतीय मूर्तिकला का विश्व कोष भी कहा जाता है। मूर्तिकला का विश्व कोष इसको कहा जाता है, जो कि नौ मंजिला है। और महाराणा कुंभा ने महाराणा कुंभा के, कुंभा ने मालवा के सुल्तान महमूद खिलजी खिलजी से जब विजय प्राप्त कर ली थी तो इसको बनवाया था। नेक्स्ट बात करते हैं विजयदान दया या देथा बिज्जी भी इसको कहते हैं। तो राजस्थान भाषा के प्रसिद्ध साहित्यकार हैं। राजस्थान भाषा के क्या हैं? प्रसिद्ध साहित्यकार हैं। ठीक है, बिज्जी का जन्म 1926 में ईस्वी में जोधपुर ज़िले के बोरुंदा गाँव में हुआ था। ध्यान रखना, इनकी प्रसिद्ध रचनाएँ बातारी फुलवारी, तिडोराव, अलेखू, हिटलर, रूक आदि हैं। बातारी फुलवारी को केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। तो ध्यान रखिएगा, किस इतिहास, प्रसिद्ध इतिहासकार को बातारी फुलवारी के लिए या किस उपलब्धि के लिए इनको केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है, तो ध्यान रखिएगा बातारी फुलवारी को। ठीक है, वही इनकी कहानी दुविधा पर बनी हिंदी फ़िल्म पहेली पहेली ऑस्कर पुरस्कार के लिए नामित हुई थी। तो ऑस्कर पर जो पुरस्कार है उसके लिए नामित कौन सी साहित्यकार की जो है फ़िल्म हुई है, तो पहेली नामक जो फ़िल्म है हिंदी फ़िल्म, ये आपके ऑस्कर पुरस्कार के लिए नामित हुई है। बातानी फुलवारी को केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। तो केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार की हमने बात कर ली है, बातानी फुलवारी। नेक्स्ट बात करते हैं लांगुरिया। लांगुरिया क्या है? करौली क्षेत्र की कुल देवी के केला देवी की आराधना में गाए जाने वाले गीत हैं। ठीक है, केला देवी जो है करौली क्षेत्र में पाई जाती है। करौली क्षेत्र में इसका मंदिर है और वहाँ पर काफ़ी अच्छी यहाँ पर जो है इसकी मंदिर है और इसके उपलक्ष्य में या इसकी आराधना जब की जाती है तो लांगुरिया गीत गाया जाता है करौली क्षेत्र में। शीतला शीतला जो माता है उसके पूजन के साथ ही लांगुरिया पूजन होता है। नेक्स्ट बात करते हैं पगड़ी। पगड़ी क्या है? ये एक प्रकार की पुरुषों की वेशभूषा है जो कि सिर पर बांधी जाती है। ठीक है, एक वस्त्र है जो कि सिर पर बांधा जाता है और पगड़ी अलग अलग रंगों से होती है जिन्हें अलग अलग अवसरों पर पहना जाता है। जयपुर की पगड़ी खूंटेदार, उदयपुर की चपटी और मारवाड़ की छज्जादार या खिड़कीदार जो है यहाँ पर पगड़ी देखने को मिलती है। नेक्स्ट बात करते हैं मांगणिया गायिका। मांगणियार गायिका सबसे प्रसिद्ध है। देखिए राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय सीमावर्ती जो क्षेत्र हैं जैसे कि बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, इन आदि क्षेत्रों में मांगणियार गायिका प्रसिद्ध हैं। ठीक है, मांगणियार जो जाति है, जाति के लोग द्वारा मांगलिक अवसरों पर गाए जाने वाली जो लोक गायन शैली है इनको हम बोलते हैं मांगणियार गायिका या मांगणियार मुस्लिम सिंध प्रांत के हैं ये। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, ये यहाँ तक आज के हमारे सारे के सारे कुल 18 फैक्ट जो है कंप्लीट हो चुके हैं। दोस्तों अगर आपको ऐसी ही वीडियो पसंद आती है तो आप कमेंट कर दीजिए कि आपको किस तरीके का पसंद है। तो गाइज आज के लिए इतना ही, बाकी फिर मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।